नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। जून 2023 के बड़े सोमवार के दिन करें 108 चावल दो लौंग का यह महा उपाय, आपके जीवन का दुख हो जाएगा खत्म। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके जीवन में खींचा हुआ चलाएगा धन। जून 2023 को आषाढ़ महीने का बड़ा सोमवार पड़ने जा रहा है। ये कोई साधारण सा सोमवार नहीं है, बल्कि महा सोमवार है। बताया जा रहा महाशिवरात्रि के बराबर का यह ताकतवर सोमवार होगा, जिस दिन अगर आप थोड़ी सी भी पूजा साधना और उपाय करते हैं तो साक्षात आपको भोलेनाथ का वो आशीर्वाद मिलेगा जिसके बाद जीवन से आपके हर दुख तकलीफ परेशानी खत्म हो जाएगी। दूसरी तरफ अगर आप आषाढ़ के बड़े सोमवार के दिन 108 चावल और दो लौंग का वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में आपको इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं और जिसके बारे में साफ-साफ हमारे धर्मशास्त्र में बताया गया है, अगर आप वह उपाय कर लेते हैं तो आपकी कैसी ही इच्छा हो वो जरूर ही पूरी हो जाएगी। देखिए दोस्तों, धर्मशास्त्र में साफ-साफ लिखा हुआ है, आषाढ़ महीने में भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करना बहुत ही ज्यादा शुभ और फलदायी समझा जाता है। इसी महीने भगवान शिव जी की भी आराधना की जाती है ताकि उनकी हमको कृपा हासिल हो सके। आखिर इस महीने भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु जी की कृपा कैसे पाया जा सकता है, चलिए आपको बताते हैं। देखिए, भगवान विष्णु भगवान भोलेनाथ जी को अपना इष्ट मानते हैं। भगवान भोलेनाथ जी भगवान विष्णु जी को अपना इष्ट मानकर के पूजा करते हैं। इसीलिए कहा जाता है, आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के दिन अगर कोई भी व्यक्ति थोड़े से भी उपाय करता है, उस थोड़े से उपाय से उसको करोड़ों गुना वापस से लाभ मिलता है। आषाढ़ महीने की शुरुआत 5 जून 2023 से हो चुकी है। इसका समापन 3 जुलाई 2023 को होगा। इस दौरान अगर आप बस बड़े सोमवार के दिन वह कर लेते हैं जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, तो आपके जीवन का कोई भी तकलीफ हो, दुख हो, दर्द हो, परेशानी हो, वह सदैव के लिए खत्म हो जाएगी। और आपके जीवन की जो भी इच्छा होगी, चाहे वह नौकरी संबंधित हो, चाहे बंद पड़े बिजनेस को चलाने की इच्छा हो, चाहे संतान प्राप्ति की इच्छा हो या कैसे भी इच्छा हो, वह जरूर ही पूरी होगी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के दिन अगर आप अपने जीवन का दो या चार मिनट निकाल करके चावल और लौंग का वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो मान के चलिए दोस्तों, आपके जीवन में आपका रुका हुआ धन आपको मिल जाएगा। आपके जीवन में आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। आपका बंद पड़ा बिजनेस जो चल पड़ेगा। आपके जीवन में आप बहुत ही कामयाब होंगे। जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको कामयाबी हासिल होगी, क्योंकि यहाँ पर आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद और।
वरदान हासिल होगा। इसीलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु जी की कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, भगवान विष्णु जी भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको कामयाबी हासिल हो, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए विष्णु भगवान की जय, भोलेनाथ जी की। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा ताकि आपकी राशि के अनुसार हमको कोई भी उपाय पता चलता है, जिस उपाय से आपको कोई लाभ पहुंच सके वो हम आपको कमेंट में आपके रिप्लाई के माध्यम से बता देंगे। इसीलिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक अपने लिए ही नहीं अपने पूरे परिवार के भले के लिए देखिएगा। देखिए दोस्तों, यह जितने भी उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं यह से उपाय है जो बड़ी आसानी से आप दो चार मिनट निकाल करके सोमवार के दिन कर सकते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों, इस सोमवार के दिन पूरे सोलह तरीके के ऐसे शुभ योग बन रहे हैं जो आपके जीवन में एक चमत्कारी बदलाव लेकर के आएंगे अगर आपने यह उपाय कर लिए, जिसके बारे में आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, एक एक करके हम आपको सारे उपायों के बारे में बताते हैं, परंतु आपसे निवेदन है वीडियो लाइक मत भूलिएगा। भगवान शिव को जप करता दुख हरता समझा जाता है। भगवान शिव सृष्टि का संचालन करते हैं। कहा जाता है कि अगर किसी भी मनुष्य के जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी चल रही हो, किसी भी प्रकार की दिक्कत का हो सामना कर रहा हो, आषाढ़ के बड़े सोमवार के दिन अगर वह भगवान भोलेनाथ को एक लोटा जल अर्पित करें, उसके बाद एक सौ आठ चावल का दान करें, भगवान भोलेनाथ को वो अर्पित करें तो समझा जाता है इतना करने भर से उस व्यक्ति के जीवन के सारे कष्ट, परेशानियां, सारी दिक्कतें सदैव के लिए खत्म हो जाती है। बस आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा, भगवान भोलेनाथ को आप एक सौ आठ चावल के दाने चढ़ाने जा रहे, वो टूटे फूटे नहीं होने चाहिए, क्योंकि कभी भी भगवान भोलेनाथ जी को कोई भी खंडित चीज हम नहीं चढ़ाते हैं। दूसरा, अगर आप चाहते हैं कि जो आपके गुप्त शत्रु हैं, आपको जो नुकसान पहुंचाना चाहते हैं वो आपका कुछ भी ना बिगाड़ पाएं, तो दोस्तों आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के दिन जाएं, किसी भी शिवालय जाएं, वहां पर पहले एक लोटा जल भगवान भोलेनाथ को अर्पित करें, उसके बाद भगवान भोलेनाथ को दो लौंग अर्पित करें। इतना करने घर से आप मान के चलिए दोस्तों, जो आपके गुप्त शत्रु है, जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। यह उपाय सिर्फ आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के दिन किया और समझा जाता है। आषाढ़ महीने सोमवार के बड़े सोमवार के।
दिन आप दो लौंग का यह उपाय करते हैं तो आपके जो भी शत्रु होते हैं वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाते हैं, क्योंकि भगवान भोलेनाथ किसी भी व्यक्ति को अगर आशीर्वाद दे दे तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी आकर के कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। तीसरा, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में चारों दिशाओं से धन आना शुरू हो जाए तो दोस्तों यह उपाय कीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। और दोस्तों यह उपाय अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन में जो धन आएगा भी और टिकेगा भी और उसमें वृद्धि भी होगी भगवान भोलेनाथ जी के मंदिर जाने से। पहले आपको ऐसा एक लोटा जल देना है जो आपके घर का जल हो और उसमें दो चार बूंद गंगा जल मिला लेना है और गंगा जल मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाता है। फिर इसी पानी को आपको भगवान भोलेनाथ को अर्पित करना है। उसके बाद 108 गेहूं के दाने भगवान भोलेनाथ जी को चढ़ाना है। अगर यह उपाय आपने आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के तो आपके जीवन में जहां पर एक तरफ धन संबंधित सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी, दूसरी तरफ धन आपके जीवन में चारों दिशाओं से खींचा हुआ चला आएगा और जो धन आएगा वो रुकेगा भी, टिकेगा भी और उसमें वृद्धि भी होगी। चौथा उपाय जो हम बताने हम जा रहे हैं आपको यह है इच्छा पूर्ति का महाउपाय और यह उपाय जो भी करता है उस व्यक्ति की इच्छा पूरी हो जाती है। कैसी भी आपकी इच्छा हो वो भगवान भोलेनाथ जी के से पूरे हो जाती है। 108 आंकड़े के फूल की माला बनाइए और वो भगवान भोलेनाथ को आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के दिन चढ़ा दीजिए। अगर आपने यह उपाय कर लिया तो दोस्तों मान के चलिए कैसे ही इच्छा हो आपकी वह पूरी हो जाएगी, क्योंकि आंकड़े के जो फूल होते हैं भगवान भोलेनाथ जी को बहुत ही प्रिय होते हैं। कहा जाता है आंकड़ ओके फूल में भगवान गणेश जी का भी आशीर्वाद होता है। तो दोस्तों यह उपाय करना मत भूलिएगा। पांचवा, अगर के बिजनेस में आपको लगातार घाटा हो रहा है और आप चाहते हैं कि आपका जो लगातार घाटा जो आप सह रहे हैं वह बंद हो जाए तो यह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। कच्चे दूध में तिल मिलाकर के भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें और यह उपाय अगर आपने इस आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के दिन कर लिया तो आपके बिजनेस में जो आपको लगातार घाटा हो रहा है वह घाटा होना बंद हो जाएगा। छठा, अगर आप किसी रोग से से पीड़ित हैं, अगर आपको किसी बीमारी ने धर लिया है और आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं, आप चाहते हैं कि आपकी बीमारी आपका रोग बिल्कुल ठीक हो जाए, तो दोस्तों जिस महीने के बड़े सोमवार किसी भी शिवालय जाए पहले भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक एक पवित्र जल से करें जिसने गंगाजल मिला हो। फिर आपको भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक फिर से गन्ने के रस से करना है। फिर आपको भगवान भोलेनाथ का अभिषेक शुद्ध पानी से करना है। अगर ये उपाय आपने इस आषाढ़ महीने के सोमवार को किसी भी समय सोमवार के दिन कर लिया तो मान के चलिए दोस्तों बड़ी बीमारी ने आपको पकड़ रखा हो, कितनी बीमारी से आप ग्रसित हो, आप एकदम ठीक हो जाएंगे। अब दोस्तों, कई लोगों की जो इच्छा होती है वह यह इच्छा होती है कि उनके जीवन में उनको एक संतान की प्राप्ति हो जाए, एक विद्वान संतान की प्राप्ति हो जाए। तो आपको क्या करना चाहिए, आषाढ़ महीने महीने के बड़े सोमवार के दिन किसी भी शिवालय तीन पत्ती वाला चिकना बेलपत्र भगवान भोलेनाथ जी को शहद लगाकर के अर्पित कर दें। अगर आपने आषाढ़ महीने के बड़े सोमवार के दिन यह उपाय कर लिया तो दोस्तों कैसी भी आपकी इच्छा हो, पुत्र की, पुत्री की, विद्वान पुत्र की आपकी वह जरूर ही पूरी होगी और आपके जीवन में आपको एक विद्वान पुत्र या पुत्री की प्राप्ति होगी। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।